नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
आज के इस वीडियो में हम मॉडर्न हिस्ट्री का टॉपिक डिस्कस करेंगे। हम देखेंगे कि कॉलोनियल टाइम में यानी कि ब्रिटिश इंडिया में किस तरीके से judiciary यानी न्यायपालिका का विकास हुआ था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में इस पूरे टॉपिक को कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है evaluate the development of judiciary under British rule. British शासन में न्यायपालिका के विकास का मूल्यांकन कीजिए। हम आंसर के इंट्रोडक्टरी पार्ट में बताएंगे कि प्री कॉलोनियल टाइम में यानी कि पूर्व औपनिवेशिक काल में कोई भी प्रॉपर ऑर्गेनाइज लिटिगेशन नहीं हुआ करता था, यानी मुकदमेबाजी का कोई उचित संगठन नहीं हुआ करता था। जाति के आधार पर न्याय हुआ करते थे, यानी कि हिंदुओं के लिए जो जाति के बुजुर्ग होते थे या ग्राम पंचायत या ज़मींदार एक न्यायपालिका की तरह काम करते थे, वो न्याय दिया करते थे। और अगर मुस्लिम्स की बात करें तो मुस्लिम्स में काजी हुआ करते थे जो कि न्याय, न्याय दिया करते थे, न्यायपालिका की भूमिका निभाते थे और सबसे ऊपर राजा या बादशाह हुआ करते थे। फिर सबसे पहला एक ऑर्गेनाइज व्यवस्था जो आती है वो हम कह सकते हैं 1726 में आई और ये मेयर्स कोर्ट के तौर पर आई थी। मेयर के कोर्ट हुआ करते थे और मेयर कोर्ट इस्टेब्लिश हुए थे 1726 में मद्रास, बॉम्बे और कैलकाटा में। और फिर 1726 में जब मेयर कोर्ट आते हैं तो एक ऑर्गेनाइज्ड व्यवस्था आती है न्यायालय की, या हम कह सकते हैं एक judiciary की। फिर धीरे-धीरे ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक वाणिज्यिक निकाय से एक प्रशासनिक निकाय में परिवर्तन लिया और फिर इसी के साथ मुगल कानून की जो प्रणाली हुआ करती थी, मुगल लीगल सिस्टम हुआ करता था, उसे रिप्लेस कर दिया मॉडर्न लीगल सिस्टम से। और कुछ फेमस गवर्नर जनरल्स हैं जिनके अंदर कुछ जो रिफॉर्म्स हुए judiciary में वो हम आगे मेंशन करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे वॉरेन हेस्टिंग के अंदर कौन-कौन से रिफॉर्म्स हुए थे judiciary में। तो वॉरेन हेस्टिंग के अंदर हम देखें तो सबसे पहले सिविल डिस्प्यूट्स यानी कि नागरिक विवादों से निपटने के लिए डिस्ट्रिक्ट दीवानी अदालत बनाई गई थी, यानी जिला दीवानी अदालतें बनाई गई थी जो एक कलेक्टर के अंदर काम किया करती थी। और हिंदूज़ के लिए हिंदू लॉज लगा करते थे इन दीवानी अदालतों में, और मुसलमानों के लिए मुस्लिम लॉज लगा करते थे। यानी कि दीवानी अदालत तो बन गई थी, एक ऑर्गेनाइज्ड व्यवस्था आ गई थी, लेकिन सेपरेट लॉज हुआ करते थे हिंदूज़ और मुस्लिम्स के।
जिला दीवानी अदालत से जो अपील होती थी वो सदर दीवानी अदालतों में जाया करती थी और सदर दीवानी अदालत काम करती थी एक अध्यक्ष के अंदर और सुप्रीम काउंसिल के दो सदस्य हुआ करते थे सदर दीवानी अदालत में। तो जिला दीवानी अदालत हो गई, जिला दीवानी अदालत के ऊपर हो गई सदर दीवानी अदालत। तो आज का अगर हम सिस्टम देखें, जैसे हमारे हाई कोर्ट्स के ऊपर सुप्रीम कोर्ट है, तो इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि जिला दीवानी अदालत से अपील जाया करती थी सदर दीवानी अदालत में। उसके बाद दूसरा पॉइंट है कि आपराधिक मामलों के लिए जिला फौजदारी अदालत हुआ करती थी। तो हमने सिविल मामलों के लिए देखा तो उसमें दीवानी अदालत होती थी, आपराधिक मामलों के लिए फौजदारी अदालत हुआ करती थी। और फौजदारी अदालत में एक भारतीय अधिकारी होता था और उसके अधीन इन अदालतों को स्थापित किया जाता था, यानी जो क्रिमिनल मैटर्स हैं उनमें एक भारतीय अधिकारी के अधीन उनको बनाया जाता था और उसकी सहायता करते थे काजी और मुफ्ती। तो एक इंडियन अधिकारी के साथ साथ काजी और मुफ्ती उस अदालत में काम किया करते थे। मुर्शिदाबाद में सदर निज़ामत अदालत हुआ करती थी। और तो आपको ये पॉइंट याद रखना, सदर दीवानी अदालत अलग है, निज़ामत अदालत अलग है और निज़ामी निज़ामत अदालत होती थी मुर्शिदाबाद में। और मुर्शिदाबाद में जो ये निज़ामत अदालत थी, ये दो मैटर्स पे फाइनल डिसीजन देती थी। एक था मृत्युदंड यानी कैपिटल पनिशमेंट और दूसरा संपत्ति का अधिग्रहण यानी एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर्टी। ये जो दो मैटर्स हुआ करते थे इनमें फाइनल डिसीजन सदर निज़ामत अदालत देती थी और ये निज़ामत अदालत काम करती थी एक प्रमुख मुफ्ती की सहायता से डिप्टी निज़ाम के अधीन। एक डिप्टी निज़ाम हुआ करता था, उसकी सहायता करता था एक मुफ्ती और ये उस इन दोनों के अंदर ये काम किया करती थी। उसके बाद 1773 में सुप्रीम कोर्ट बनता है कैलकाटा में और इसका ओरिजिनल और अपीलिएट जूरिस्डिक्शन होता है और ये कोर्ट जितने भी ब्रिटिश सब्जेक्ट्स कलकत्ता में रहते थे और जो सबऑर्डिनेट फैक्ट्रीज में हुआ करते थे और साथ ही साथ इंडियंस जो काम किया करते थे उन सबको ट्राई कर सकती थी। यानी 1773 में कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी जिसमें मूल और अपीली क्षेत्राधिकार थे और यह कलकत्ता के भीतर सभी ब्रिटिश विषयों और अधीनस्थ कारखानों और भारतीयों पर मुकदमा चला सकती थी। तो सत्रह सौ तिहत्तर में जो एक्ट आया था रेगुलेटिंग एक्ट, उसके अंदर अदालत स्थापित करी गई थी सत्रह सौ चौहत्तर में। तो ये एक्ट के अंदर स्थापित की गई थी, आपको ये याद रखना है। उसके बाद हम देखें कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के अंदर कौन-कौन से रिफॉर्म हुए थे। उससे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि स्टडी फॉर civil services के बैच स्टार्ट हैं UPPSC प्रीलिम्स मेंस 2022 के लिए। आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट करके इन पेड ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। इन सारे वीडियोस की पीडीएफ भी आपको इन पेड ग्रुप्स में मिल जाएगी। आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी, आंसर्स रिव्यू भी किए जाएंगे, आपकी प्रिपरेशन अनदर लेवल हो जाएगी। आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट करें और उन ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करें।
तो चलिए अब हम देखते हैं कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के अंदर क्या-क्या सुधार लाए गए थे न्यायपालिका के सिस्टम में। तो कॉर्नवालिस के अधीन शक्तियों का पृथक्करण हुआ था, यानी सेपरेशन ऑफ पावर हुआ था कॉर्नवालिस के अंदर। जो ज़िला फौजदारी कोर्ट, फौजदारी अदालत हुआ करती थी, यानी डिस्ट्रिक्ट फौजदारी कोर्ट हुआ करते थे, इन्हें रिप्लेस कर दिया गया था सर्किट कोर्ट से। और सर्किट कोर्ट्स होते थे कोर्ट ऑफ अपील, सिविल और क्रिमिनल दोनों मैटर्स में, और इनमें यूरोपियन जजेस हुआ करते थे। सर्किट कोर्ट्स एस्टैब्लिश किए गए थे कैलकाटा, डक्का, मुर्शिदाबाद और पटना में। यानी जो जिला फौजदारी अदालतों को सर्किट कोर्ट से एक रिप्लेस कर दिया, सर्किट कोर्ट्स में बैठा दिया यूरोपियन जज। ये एक सिविल और क्रिमिनल दोनों मैटर्स देख सकते थे और इन्हें स्थापित किया गया था कलकत्ता, डक्का, मुर्शिदाबाद और पटना में। फिर सदर निज़ामत अदालत को कैलकाटा शिफ्ट कर दिया गया। तो अभी हमने देखा था पिछली स्लाइड में कि विलियम बेंटिंक के अंदर सदर निज़ामत अदालत हुआ करती थी मुर्शिदाबाद में, जो कैपिटल पनिशमेंट और एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर्टी पे फाइनल वर्डिक्ट दिया करती थी, तो उस अदालत को शिफ्ट कर दिया गया कैलकाटा में और इसे गवर्नर जनरल के अंडर रख दिया गया। एक सुप्रीम काउंसिल भी हुआ करती थी जो इसे सपोर्ट किया करती थी और इस सदर निज़ामत अदालत को काजी और चीफ मुफ्ती असिस्ट करते थे। फिर डिस्ट्रिक्ट दीवानी अदालत को डिस्ट्रिक्ट सिटी या ज़िला कोर्ट कहा जाने लगा था और ये डिस्ट्रिक्ट जज के अंदर काम करती थी। फिर एक ग्रेडेशन ऑफ सिविल कोर्ट्स हो गया था जो हिंदू और मुस्लिम लॉज पर काम करता था, यानी हिंदू और मुस्लिम दोनों कानूनों के लिए दीवानी अदालतों के उन्नयन की स्थापना कर दी गई थी। फिर कॉर्नवालिस कोड आया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के अंदर, और कॉर्नवालिस कोड के अंदर चार बातें कही गई थी। इन चार बातों में था कि राजस्व और न्याय प्रशासन को अलग कर दिया जाए, यानी रेवेन्यू और जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन को अलग कर दिया जाए। यूरोपियन सब्जेक्ट्स को भी इसने जुरिस्डिक्शन के अंदर लाया कॉर्नवालिस कोड ने, यानी यूरोपीय विषयों को भी अधिकार क्षेत्र में लाया गया। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को अब आंसर देना पड़ता था सिविल कोर्ट्स को, यानी दीवानी अदालतों के लिए जवाबदेह हो गए थे जितने भी सरकारी अधिकारी थे। इसके अलावा कानून की संप्रभुता का सिद्धांत भी स्थापित किया गया कॉर्नवालिस कोड के through. Principle of sovereignty of law was established through Cornwallis code. तो हम देखेंगे लॉर्ड विलियम बेंटिक के अंदर कौन-कौन से सुधार किए गए थे। तो इनके अंडर जो चार सर्किट कोर्ट्स हुआ करते थे उनको समाप्त कर दिया गया था और जो चार सर्किट कोर्ट्स होते थे उनका काम कलेक्टर को दे दिया गया था। उसके बाद ऊपरी प्रांत यानी अपर प्रोविंस के लोगों की सुविधा के लिए इलाहाबाद में भी सदर दीवानी अदालत और सदर निज़ामत अदालत स्थापित करी गई। तो हमने पहली स्लाइड में देखा था कि सदर निज़ामत अदालत हुआ करती थी मुर्शिदाबाद में। उसके बाद हमने देखा इसे शिफ्ट कर दिया गया कैलकाटा में। अब हम यहाँ पे विलियम बेंटिक के अंदर देख रहे हैं कि इलाहाबाद में भी सदर निज़ामत अदालत की स्थापना की गई।
अब एक नया सुधार आया कि अदालतों में फ़ारसी के अलावा भी किसी भी जो स्थानीय भाषा हुआ करती थी, उसका उपयोग किया जा सकता है। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट में अंग्रेज़ी ही आधिकारिक भाषा थी, ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश थी। और 1833 में मैकॉले कमेटी जो बनी थी, उसकी रिकमेंडेशन से एक विधि आयोग या लॉ कमीशन की स्थापना होती है और इसी टाइम पर काफ़ी सारे लॉज कोडिफाई किए जाते हैं, जिनमें कि सिविल प्रोसीजर कोड है 1859 में बनाया गया था, इंडियन पेनल कोड 1860 में, फिर सीआरपीसी 1861 में, ये सारे लॉज इसी टाइम पे कोडिफाई किए गए थे मैकॉले के तहत। उसके बाद भी कुछ डेवलपमेंट हुए हैं, हमने देखा कि कौन से गवर्नर जनरल के टाइम पे क्या डेवलपमेंट हुआ स्पेसिफिकली। अब जो कुछ बाद के डेवलपमेंट होते हैं हम उन्हें देखेंगे। 1860 में क्या होता है कि यूरोपियंस को कुछ स्पेशल प्रिविलेजेस दे दिए जाते हैं, विशेष अधिकार दे दिए जाते हैं कि क्रिमिनल केसेस के अलावा किसी भी केस में उन्हें कोई इंडियन जज ट्राई नहीं कर सकता है, कोई भारतीय न्यायाधीश उन पर मुकदमा नहीं चला सकता है। फिर 1865 में होता है कि सुप्रीम कोर्ट और सदा, सदर अदालत को मर्ज कर दिया जाता है और तीन हाई कोर्ट बनाए जाते हैं, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में। फिर 1937 में एक फेडरल कोर्ट बनता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 के अंदर। और अब हम देखेंगे कि इनके क्या प्रोज और कॉन्स थे जो जुडिशियल सिस्टम चल रहा था उस टाइम पे। तो पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या थे? पॉजिटिव एस्पेक्ट में ये था कि एक संरचित न्यायपालिका सामने आई थी, एक स्ट्रक्चर्ड judiciary बन गई थी। इसके पहले एक अलग-अलग रिलीजन अपने अलग-अलग लॉज फॉलो किया करते थे, लेकिन एक कॉमन लॉ लेकर के आई थी ये जो ब्रिटिशर्स की न्याय व्यवस्था थी। देश में कानून का शासन स्थापित हुआ था, तो किसी रूलर का शासन नहीं हुआ करता था, अब लॉ हुआ करता था जो सुप्रीम होता था। फिर धार्मिक व्यक्तिगत कानूनों को संहिताबद्ध कानूनों द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया गया था, यानी रिलीजियस लॉज को, रिलीजियस पर्सनल लॉज को कोडिफाइड लॉ से रिप्लेस कर दिया गया था। यूरोपियन सब्जेक्ट्स को भी अब धीरे से ज्यूरिसडिक्शन के अंदर लाया गया था। इसके पहले जो यूरोपियन ऑफिशियल्स हुआ करते थे वो अपनी मनमानी किया करते थे, लेकिन एक स्ट्रक्चर्ड न्याय व्यवस्था आने से ये हो गया कि अब धीरे से यूरोपियन सब्जेक्ट्स भी आंसरेबल हो गया कोर्ट्स को। और इसके अलावा जो सरकारी सब सरकारी विषयों को दीवानी अदालतों के प्रति जवाबदेह बना दिया गया। फिर इस पूरे जो शासन व्यवस्था थी, न्याय व्यवस्था थी, इसके नकारात्मक पहलू भी कुछ थे। नकारात्मक पहलू में ये था कि जो जटिल न्याय प्रणाली थी, इससे अमीरों को फ़ायदा हुआ। गरीब आदमी कोर्ट तक पहुंचता था, लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो पूरा प्रोसीजर फॉलो कर पाए या इतने पैसे दे पाए, जो भी अंदर ब्राइब वगैरह चलती थी वो सब कर पाए। तो उससे फ़ायदा क्या होता था, अमीरों को फ़ायदा मिलता था कि वो पैसे के बल पे झूठे सबूत, छल कपट ये सब कर सकते थे और केस जीत जाया करते थे।
अदालत अदालतों में बोझ बढ़ गया, मुकदमेबाजी बढ़ने लगी, जैसे जैसे कोर्ट्स आते गए तो ज़्यादातर मुकदमे कोर्ट तक पहुँचने लगे। पहले ये सारे मुकदमे जो हुआ करते थे पंचायत में सॉल्व हो जाते थे या उनका जो जाति का सुप्रीम रहा करता था वो सॉल्व कर दिया करता था, जो हेड होता था। लेकिन अब सारे मुकदमे धीरे धीरे अदालतों में जाने लगे तो अदालतें ओवरबर्डन होने लगीं। फिर उसके बाद लंबा समय, लंबे समय तक मुकदमे घसीटते चले गए, जिससे कि न्याय में देरी होने लगी। जो सिस्टम हम आज भी देखते हैं कि कितने सारे पेंडिंग केसेस पड़े हुए हैं, बहुत बर्डन है आज भी कोर्ट्स पर। तो ये सब कोर्ट का सिस्टम आने से ये हुआ कि ज़्यादातर मुकदमे कोर्ट में पहुँचे, कोर्ट पे बर्डन बढ़ा, उतने नंबर ऑफ जजेस नहीं थे जितने की ज़रूरत थी। तो ये सारे कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट में आते हैं। तो इसी के साथ हमने देखा कि किस तरीके से इंडिया में judiciary का डेवलपमेंट हुआ। अब नेक्स्ट वीडियो में हम मॉडर्न हिस्ट्री का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, तो बने रहिएगा चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.